चलिए भाई सभी को नमस्कार, गुड मॉर्निंग, सुप्रभात, सत श्री अकाल। उम्मीद है आप सभी अच्छे होंगे और अपना प्रिपरेशन कर रहे होंगे। जी हाँ दोस्तों, अभी हम लोग complex number स्टार्ट करें हैं। आपको उसकी पहली video introduction to complex numbers मिल चुकी है, अगर आप देखे होंगे तो, नहीं देखे होंगे तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक अवेलेबल होगा, आप वहां से जा कर के ज़रूर देखिए, ठीक है। साथ में अगर वीडियोज़ अच्छे लग रहे हैं, काम पसंद आए तो वीडियो को लाइक भी करना पड़ता है ना, तो कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। जी हाँ दोस्तों, सभी का स्वागत है एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल पे। और आज के इस सेशन में दोस्तों हम लोग क्या करने जा रहे हैं, नेक्स्ट पार्ट complex number का, मतलब कि algebra of complex numbers. Algebra of complex number मतलब क्या हो गया कि वहां पर हम लोग कैसे complex numbers को क्या करेंगे, ऐड करेंगे। एक से ज़्यादा अगर complex numbers हमारे पास है, कैसे उनको ऐड करें, कैसे उनको सब्ट्रैक्ट करें, कैसे उनका मल्टीप्लिकेशन होगा और होगा कैसे डिवीजन, इन सभी की बातों पे हम लोग क्या करेंगे, गौर करेंगे, हर एक चीज़ को बड़ी बारीकी से सीखने की कोशिश करेंगे दोस्तों। चलिए बात को समझते हैं, हम लोग एक एक टॉपिक करके चलते हैं। जैसे मान लेते हैं हम लोग के पास क्या है, कोई complex number है ए प्लस आई बी के फॉर्म का, ए प्लस आई बी के फॉर्म का। एग्जाम्पल आप कह सकते हो कि सर हमारे पास क्या है, z equals to three plus क्या कितना है, five i, three plus five i. आपको याद होगा i क्या होता है, I stands for iota, जिसकी वैल्यू कितनी होती है, under root minus one, under root दोस्तों माइनस वन। आई की I stands for iota, क्या कहते हैं इसको, आयोटा, और जिसकी वैल्यू कितनी होती है, अंडर रूट माइनस वन होती है। ये सब हम लोगों ने कर रखा था। आई के स्क्वायर की वैल्यू कितनी है ये भी आपको याद होना चाहिए, माइनस वन। आई की पावर फोर एन ये क्या हो जाती है, वन, और हमने आपको बताया था कि आई की पावर अगर फोर एन कर लेंगे तब भी ये वन ही रहेगा। आई की पावर अगर हम आई की power four n plus one, तो जो रिमाइंडर आएगा फोर से डिवाइड करने पर वही हमारा उसका एक्सपोनेंट रह जाएगा। आई की power four n plus two होगा तो क्या होगा, आई की पावर टू मतलब कि माइनस वन हो जाएगा। आई की power four n plus three होगा तो ये आई का पावर थ्री, और इसको हमने बताया था आई की पावर टू इंटू आई की पावर वन। आई की पावर टू की वैल्यू जो होती है वो होती है माइनस वन, और आई की तो आई हो गई, तो ये हो जाएगा आप पावर थ्री लिख लो या फिर माइनस आई की पावर वन लिख लो। तो दोस्तों यहाँ तक की चीज़ें आपको ज़रूर क्लियर थी या फिर क्लियर हो गई होंगी वीडियो को देखने के बाद, अगर वीडियोस को देखें। अब हमारे पास, अगर हमारे पास एक से ज़्यादा क्या है, बोलिए, एक से ज़्यादा हमारे पास अगर complex numbers हैं अवेलेबल, फिर उनका हम Addition, Subtraction, मल्टीप्लिकेशन या फिर डिवीजन कैसे करें। तो इस सेशन में आपको Addition और Subtraction की छोटी सी क्लिप मिलने जा रही है, और नेक्स्ट वीडियो में क्या मिलेगा आपको, मल्टीप्लिकेशन एंड डिवीजन की बात होगी। छोटे छोटे वीडियो को 10 से 12 मिनट का वीडियोस आपको मिलेगा ताकि आपको भी देखने में बोर फील ना हो। हाँ आप भी तो वही चाहते हो ना, ज़्यादा लंबा समय नहीं सही आपका। चलिए छोटी छोटी बातें करेंगे, बहुत ज़्यादा परेशान होने की कोई आवश्यकता नहीं है। चलिए हमारा पहला टॉपिक आ गया, क्या है, Addition of complex numbers. जी हाँ दोस्तों, क्या है, Addition of complex numbers. अगर हमारे पास मान लेते हैं कुछ ऐसा करके z1 है, अगर मान लेते हैं a one plus i b one, ऐसा कुछ मैं मान लेता हूँ, ठीक है। एंड दूसरा अगर मान लीजिए दूसरा complex number है अपने पास z2 equals a two plus i b two, then अगर हमारे पास ऐसा कुछ है तो हमको क्या करना है, ऐड करना है। तो z1 plus z2, मतलब दोनों complex numbers का जो सम होगा वो क्या होगा। तो हमने आपको बताया कि जब भी आप एक complex number लिखते हो, जब भी आप एक complex number लिखते हो ए प्लस आई बी, तो यहाँ पर दो पार्ट है। एक क्या पार्ट है बाबू, रियल पार्ट है। एक हमारा क्या है, रियल पार्ट है, आप सभी को पता है। दूसरा क्या है, इमेजिनरी पार्ट, इमेजिनरी पार्ट है। और हमने आपको बताया क्या कि रियल पार्ट को हम लोग कैसे लिखते हैं, R E under bracket Z, J value क्या हो जाएगी, ए हो जाएगी। उसी तरह से इमेजिनरी पार्ट की वैल्यू क्या होगी, विद साइन लेना है, I am Z, और ये क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। तो एक चीज आप बताओ हमको कि रियल नंबर को तो आप रियल नंबर के साथ ही ना ऐड करो तो रियल नंबर आएगा, इमेजिनरी का Addition किसके साथ होगा, तो इमेजिनरी के साथ होगा। यही ध्यान रखना है, रियल पार्ट को रियल पार्ट के साथ ऐड करेंगे। एकदम छोटी सी प्यारी सी बात समझ लीजिए आप, रियल को रियल को रियल का Addition, ये Addition की बात हो या फिर Subtraction की बात हो, Addition या Subtraction रियल पार्ट के ही साथ होगा, रियल पार्ट का रियल पार्ट के साथ और इमेजिनरी पार्ट का इमेजिनरी पार्ट का इमेजिनरी पार्ट के साथ, इमेजिनरी पार्ट के साथ, ये आपको बस ध्यान रखना के साथ, ये आपको बस थोड़ा सा चीज ध्यान रख लेना है। अब इतनी बात अगर आपको याद हो गई, इतनी बात अगर ध्यान में हो गई तो आपका काम हो जाएगा दोस्तों, आपका काम हो जाएगा, कोई दिक्कत आपको नहीं होगा, ठीक है। यहां तक में कोई परेशानी तो बताइएगा। तो अगर हमारे पास, तो इसका रियल पार्ट कौन है, ए वन है, इसका रियल पार्ट कौन है, ए टू है, बोलिए हाँ कि ना। मतलब हमें यहाँ पर क्या करना है, फाइनली अगर आप देखोगे तो हमें यहाँ पर क्या करना है ये बताओ, ध्यान से देखोगे आप, अरे सॉरी सॉरी सॉरी, ठीक है, ध्यान से ध्यान दीजिएगा। मैंने कहा तो आपको क्या करना है, इसका मतलब क्या हो जाएगा, रियल पार्ट किसका, Z1 का, प्लस रियल पार्ट किसका, Z2 का। आप ये कह सकते हो, तो हाँ सर कह सकते हैं। प्लस इमेजिनरी पार्ट किसका, बताइए, Z1 का, प्लस इमेजिनरी पार्ट किसका, Z2 का, इंटू क्या कर लेना है आपको, आई कर लेना है। इंटू क्या कर लेना है, आई कर लेना है। मतलब आप कह सकते हो कि सर ऐसा हम कह ले, क्या ऐसा कह ले, क्या कह ले भाई, इसका रियल पार्ट कौन है, ए वन है, इसका रियल पार्ट कौन है, तो ए टू है। अच्छा ऐसा क्या, तो दोनों का सम प्लस दोनों के इमेजिनरी पार्ट, दोनों के इमेजिनरी पार्ट कौन है, B one plus B two, क्या लगेगा साथ में आई, तो आई बी वन प्लस क्या हो जाएगा, बी टू हो जाएगा। बोलिए हाँ कि ना, इसमें कोई तकलीफ है तो बताइए जरा सा, कोई तकलीफ है? नहीं तकलीफ होना चाहिए। अच्छा यहाँ साइन माइनस होगा तो Subtraction भी होगा, तो देखिए Addition और Subtraction बहुत ज़्यादा अलग अलग इसको आप कैटेगराइज नहीं कर सकते दोस्तों। तो बड़ी प्रेम से हम लोग इसको बनाने की कोशिश करेंगे, इसमें छोटे छोटे एग्जाम्पल देखेंगे, ये सबको समझ में आ जाएगा। ये हमारे जो छोटे बच्चे हैं उनको भी समझ में आएगा, जो हमारे इलेवेंथ ट्वेल्थ वाले बच्चे हैं उनको भी समझ में आएगा। जी हाँ दोस्तों, प्रेम से एक एक करके हम लोग एग्जाम्पल लेंगे यहाँ पर, ठीक है। क्या लेंगे एग्जाम्पल, एग्जाम्पल हम लोग लेते हैं, फॉर एग्जाम्पल देख लीजिए, फॉर एग्जाम्पल अगर हमारे पास, अगर हमारे पास दोस्तों क्या है, एक नंबर है z1, क्या है z1, और उसकी वैल्यू है three plus seven i, three plus seven i, and z two की वैल्यू है, दूसरी जो complex number हमारे पास अवेलेबल है वो है मान लीजिए सेवन प्लस थ्री आई। तो हमको क्या करना है, अगर तो therefore sum of both complex number ये क्या हो जाएगा आपका, रियल पार्ट दोनों को जोड़ेंगे, ऐसा नहीं कि हम पूरा लिखें, कोई जरूरत नहीं। यहाँ पर क्या लिखेंगे, थ्री प्लस सेवन दोनों का रियल पार्ट, बोलिए हाँ कि ना, प्लस इसका क्या है, रियल पार्ट कौन है, सॉरी इमेजिनरी पार्ट कौन है, सेवन, और इसका इमेजिनरी पार्ट कौन है, थ्री, तो क्या हो जाएगा सेवन प्लस थ्री आई। मतलब यहाँ पर अगर आप देखोगे ध्यान से तो यहाँ पर टेन आ जाएगा और यहाँ पर क्या आ जाएगा, टेन आई आ जाएगा। क्या आ जाएगा दोस्तों, टेन आई आ जाएगा। बताइए इसमें कोई तकलीफ है क्या किसी को, इसमें कोई तकलीफ है? कोई सर नहीं है। कहोगे कि सर नहीं है, इतनी आसान चीज में तकलीफ कैसे होगी, ठीक है, इतनी आसान चीज में तकलीफ क्या ही होगी। चलिए दूसरी चीज करते हैं हम लोग। पहली complex number अगर मान लेते हैं two plus root three i है, two plus root three i है, और दूसरी complex number एंड दूसरी complex number यहाँ पर मान लेते हैं आपके पास Three minus root three i है, three minus root three i है, ठीक है, three minus root three i है। एंड हमें क्या करना है, we have to find out the sum, Z one plus Z two, दोनों complex number का सम फाइंड आउट करना है। तो क्या कहोगे सर, कहोगे sir two plus root three i plus क्या हो गया, प्लस क्या हो गया, तो three minus root three i. अच्छी बात है। कहोगे सर हमको तो आपने बताया क्या, हमको तो आपने बताया, क्या बताया, जल्दी से बता लो भाई, क्या बताया आपको हमने, क्या बताया, ये अपना छोड़िए रहने दीजिए, यहाँ पर थोड़ी दिक्कत हो जाएगा। क्या बताया हमने आपको कि भैया रियल को क्या कर लो, रियल के साथ ऐड कर लो, तो इसका रियल पार्ट टू है, इसका रियल पार्ट थ्री है, अच्छी बात, प्लस अंडर ब्रैकेट इसका इमेजिनरी पार्ट कितना है, रूट थ्री, और इसका इमेजिनरी पार्ट कितना है, माइनस रूट थ्री, अगर उसको आप ऐड करो तो प्लस माइनस माइनस ही होता है, तो यहाँ पर भी क्या आ जाएगा माइनस रूट थ्री, और ये क्या हो गया आई, मतलब ये क्या हो गया फाइव प्लस जीरो आई। आप इसको फाइव भी लिख सकते हो, बोलो हाँ कि ना हो। तो Z one plus Z two जो है वो कहीं ना कहीं क्या आ गया दोस्तों, एक एक चीज को देखेंगे, एक एक चीज को बारीकी से देखेंगे, घबराने की कोई बात नहीं है। फाइव प्लस जीरो आई, ये क्या आया, फाइव आया, मतलब ये क्या हो गया प्योरली, जल्दी से बताइए, प्योरली क्या रियल हो गया, प्योरली क्या हो गया भाई मेरे, रियल हो गया, ये क्या हो गया प्योरली रियल हो गया। अच्छा एक चीज बताइए, अगर हम पूछें आपसे कि ये एक complex number है तो हाँ सर, जे एक और complex number है तो हाँ सर। अच्छा उनका जो सम आ रहा है क्या वो भी ए प्लस आई बी के फॉर्म का है, ए प्लस आई बी के फॉर्म का है, तो कहोगे वाई नॉट, डेफिनेटली सर। तो जो दो नंबर का सम है वो भी क्या है, एक complex number ही है। जो दो complex number का सम है वो भी क्या है आपका एक complex number ही है। कहने का मतलब क्या हो गया कि complex number क्या होता है, जल्दी से बताइए। complex number क्लोजर प्रॉपर्टी को भी क्या करता है, कंटेन करता है। Properties of addition of complex number क्या कर सकते हैं, properties of, properties of addition of complex numbers. Addition करना तो आसान काम है, लेकिन उसके बाद प्रॉपर्टीज भी तो हम लोग को पढ़ लेना चाहिए, ठीक है। तो पहली प्रॉपर्टीज क्या हो गया, क्लोजर प्रॉपर्टी। क्या हो गया दोस्तों, क्लोजर प्रॉपर्टी, क्लोजर प्रॉपर्टी। देखिए ठीक है, पहले प्रॉपर्टी क्या हो गई आपकी, क्लोजर प्रॉपर्टी हो गई। क्या हो गई दोस्तों, क्लोजर प्रॉपर्टी हो गई। पहले प्रॉपर्टी क्या हो गई, क्लोजर प्रॉपर्टी। ये क्या कहा कि अगर दो complex number तो उनका सम भी क्या होगा, complex number ही होगा। क्या कहा गया कि sum of any two complex numbers, complex numbers is also a complex number, is also a complex बोलिए नंबर, वो भी क्या होगा, एक complex number होगा। तो हाँ सर क्यों नहीं होगा, एग्जाम्पल में देख लीजिए, अगर मान लीजिए जेड वन की वैल्यू हमारे पास क्या है, <coughs> फोर माइनस सेवन आई है, जेड टू की जो वैल्यू है वो मान लेते हैं three minus three plus four I है, तो Z one plus Z two क्या आया हमारे पास, Z one plus Z two क्या आया, four plus three, four plus क्या कर लेंगे दोस्तों, थ्री प्लस क्या कर लेंगे, minus seven plus four into I. Real को रियल के साथ, इमेजिनरी को इमेजिनरी के साथ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर क्या आ गया, seven minus seven plus four minus three, minus three को मल्टीप्लाई करेंगे प्लस है, ये भी माइनस थ्री, और क्या आ गया आई। क्या ये ए प्लस आई बी के फॉर्म का नहीं है? तो है ना सर, क्यों नहीं है? तो ये सेटिस्फाई कर रहा है कि नहीं कर रहा, क्लोजर प्रॉपर्टी। ये क्या हो गई आपकी, क्लोजर प्रॉपर्टी हो गई। दूसरी क्या होती है बताइए, कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। क्या होती है, कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। दूसरी प्रॉपर्टी क्या होती है दोस्तों, कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। दूसरी जो प्रॉपर्टी है वो क्या है आपकी, बोलिए जल्दी से, commutative property. Commutative, commutative property. अच्छा ये क्या, क्या कहा गया आपको, ये बचपन से याद होना चाहिए कि सम ऑफ एनी, ये क्या कहा, sum of any two complex numbers, sum of any two complex numbers, two complex numbers remain the same even their ordered, sorry, even their order is changed, order is changed. अगर हम Addition का ऑर्डर चेंज कर दे, टू में थ्री ऐड करें, थ्री में टू ऐड करें, बचपन से आप पढ़ रहे हैं, तो वहां रियल नंबर का बात था और यहाँ क्या हो जाएगा, complex number का बात हो जाएगा। दोनों परिस्थिति में जो चीजें होंगी वो समान होंगी, रूल तो रूल है, अब वो अप्लीकेबल है कि नहीं है complex number में, ये हमें चेकआउट करना है। मतलब कहने का, मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल हमें कहा गया कि z1 की वैल्यू अगर हमारे पास a one plus I B one है, नहीं तो हम किसी तरह से ऐड करें, कोई फर्क, एग्जाम्पल लेकर के ही चलते हैं, ठीक है, एग्जाम्पल लेकर के ही चलते हैं, बेहतर होगा, बेहतर होगा कि एग्जाम्पल लेकर के ही चले, बिना काम का बहुत ज़्यादा लंबा समय खींचने का कोई मतलब नहीं है इन इजी टॉपिक्स में। तो z1 का वैल्यू अगर मैं ले लेता हूँ, सॉरी Z one का वैल्यू लेता हूँ, मान लीजिए three minus five i and Z two की वैल्यू मैं ले लेता हूँ। दो पे काम कौन करेगा, कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। दो पे काम कौन करेगा, कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। ये भी ध्यान रखना आपको। सेवन माइनस नहीं लेकर के हम ले लिए प्लस फाइव आई, ध्यान दीजिएगा। तो हम क्या करें, पहले निकाले Z one plus Z two, Z two को ऐड किए जेड वन में, तो क्या होगा, मतलब three minus five i plus seven plus five i, दोनों की वैल्यू कैसे ऐड करेंगे, तो कहोगे सर हम क्या करेंगे, रियल पार्ट को एक साथ ऐड करेंगे। जी हाँ, रियल पार्ट को एक साथ करेंगे, मतलब थ्री प्लस क्या हो जाएगा सेवन एक साथ, प्लस यहाँ पर क्या हो गया minus five plus five, minus five plus five, minus five plus five, और यहाँ क्या आ गया आई। तो कहोगे सर यहाँ पर कितना आ गया टेन प्लस जीरो आई, क्या आ गया टेन प्लस जीरो आई, या फिर आप इसको कह सकते हो सिंपली टेन, ये भी प्योरली क्या हो गया आपका रियल हो गया। एंड अगर हम जेड टू को जेड टू को जेड वन के साथ ऐड करें तो क्या होगा, वो पहले आएगा ये बाद में, मतलब क्या हो जाएगा seven plus five i plus आपका क्या हो जाएगा थ्री माइनस फाइव आई। अच्छी बात है, तो हाँ सर क्यों नहीं, तो इसको अगर हम ऐड करें तो क्या होगा, real plus real, seven plus three direct मैं लिख लूँ टेन, नहीं चलो आप कर रहे तो नहीं लिखता हूँ, तो सेवन प्लस थ्री प्लस यहाँ क्या हो गया five plus minus minus five into क्या हो गया आपका आई हो गया। इतनी बातें क्लियर है। तो सेवन प्लस थ्री कितना होता है टेन होता है, कितना होता है दोस्तों टेन होता है, और टेन प्लस यहाँ फिर से क्या हो गया जीरो आई, तो ये भी वाली भी वैल्यू अगर आपको होगा तो सर टेन ही है, ये भी प्योरली क्या हो गया रियल आ गया, ये भी प्योरली क्या आ गया रियल आ गया। तो आप कहोगे कि भैया ऐसा तो भी तो हो गया ना कि जो आप कह रहे थे कि दोनों का सम ऑर्डर चेंज करने के बावजूद भी क्या नहीं होगा, चेंज नहीं होगा, तो ये तो भी तो वेरीफाई हो गया, डेफिनेटली वेरीफाई हो गया मेरे दोस्त। चलो क्लियर है मेरी बात। तो क्या है complex number property of addition में अगर कम्यूटेटिव की बात करें तो उसको भी फॉलो करता है। तीसरी जो प्रॉपर्टी होती है वो क्या होती है दोस्तों, एसोसिएटिव प्रॉपर्टी होती है। तीसरी जो प्रॉपर्टी होती है वो क्या होती है दोस्तों, एसोसिएटिव प्रॉपर्टी होती है। तीसरी जो प्रॉपर्टी है वो हमारी क्या है, सॉरी एसोसिएटिव प्रॉपर्टी क्या है हमारी, एसोसिएटिव प्रॉपर्टी। थर्ड प्रॉपर्टी क्या हो गई, एसोसिएटिव। एसोसिएटिव में कुछ चेंज नहीं होता दोस्तों, आपको यहाँ पर क्या हो जाता है, तीन की बात होती है। कम्यूटेटिव में हम दो complex numbers की बात किए, while we will talk about three complex numbers in case of associative. यहां पर भी क्या होगा, तीनों का सम क्या होगा, समान होगा, तीनों का सम क्या होगा, समान होगा। अब बहुत कुछ अगर यहाँ पर लिखना चाहेंगे कम्यूटेटिव में तो आप ये कह सकते हैं कि Z one plus Z two equals to Z two plus Z one, अगर दो complex number हमारे पास जेड वन और जेड टू है तो। सिमिलरली यहाँ पर कहा गया एसोसिएटिव प्रॉपर्टी, बहुत ज़्यादा मैं स्टेटमेंट लिखने के भी फेवर में नहीं जाऊंगा। एसोसिएटिव प्रॉपर्टी ध्यान दीजिएगा भाई मेरे, ध्यान दीजिएगा आप लोग। चलिए क्या कहा गया, क्या कहा गया, ध्यान दीजिए, हमसे कहा गया कि इफ मान लीजिए कि Z one, Z one comma Z two comma या फिर एंड क्या हो गया भाई मेरे जेड थ्री, हाँ आर थ्री complex numbers. कितने complex number दोस्तों? थ्री complex numbers. अगर ये तीन complex numbers हैं तो क्या होगा? जी हाँ दोस्तों, क्या होगा? अरे कुछ नहीं होगा, कुछ नहीं होगा। अगर हम क्या कर दें, then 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 Z one और जेड, जेड वन को हम और जेड टू के सम में, सम में अगर हम जेड थ्री को ऐड कर लें, इसका भी सम किसके बराबर होगा? अगर हम क्या करें, पहले जेड टू और जेड थ्री का सम निकाल लें, मतलब थर्ड complex number, और इन दोनों के सम में दोस्तों किसको ऐड कर लें, तो फर्स्ट complex number को। इन दोनों परिस्थिति में जो सम का वैल्यू होगा वो क्या होगा, सेम होगा। अच्छा ऐसे कैसे कह रहे हो सर, कैसे क्या कहना है, जेड टू जेड थ्री का सम बराबर होगा, ऑर्डर केवल चेंज हो रहा है, तो कम्यूटेटिव दो पे, एसोसिएटिव कितने पे, तीन पे। एग्जाम्पल के थ्रू समझने की कोशिश करते हैं दोस्तों। एग्जाम्पल नंबर वन, एग्जाम्पल देखना है। एग्जाम्पल क्या करना है आपको, वन क्या कह रहा है, मान लीजिए कि जेड वन की वैल्यू आपके पास है two minus two root two i. अच्छा रूट वाला केस नहीं लेते, क्यों लंबा चौड़ा फंसाने जाए, two plus two plus three i. Z two का जो वैल्यू है वो मान लीजिए दोस्तों, वो मान लीजिए कि आपके पास क्या है, three minus five i. And Z three की जो वैल्यू है, जेड थ्री की जो वैल्यू है, हम लोग क्वेश्चन करेंगे, क्वेश्चन का एक सेशन अलग से रखेंगे, पहले सारी सारी प्रॉपर्टीज बेसिक वाली पढ़ लेंगे, उसके बाद एक सेक्शन हम लोग एक सेशन जो रखेंगे वो कंप्लीट और कंप्लीट क्वेश्चन का रखेंगे, ठीक है, घबराने की बात नहीं है दोस्तों। जेड थ्री हमारे पास क्या हो गया, मान लीजिए सेवन प्लस फोर आई, कितना हो गया, seven plus four y, four i. तो अगर हम क्या करते हैं, ये वाली वैल्यू निकालते हैं, सो अगर हम Z one plus Z two का सम करते हैं किसके साथ, जेड थ्री के साथ, तो हमें रिजल्ट क्या मिलेगा, ध्यान से देखिएगा, ध्यान से देखिएगा, यहाँ पर क्या हो जाएगा भाई, टू प्लस थ्री आई एक साथ, कौन, थ्री माइनस फाइव आई, इन दोनों का सम एक साथ ऐड होगा और इनका जो सम आएगा उसको that will be again added with seven plus four i, यही तो कहा जा रहा है, तो हाँ सर यही कहा जा रहा है। तो इनका रियल पार्ट जोड़ लीजिए, डायरेक्ट मैं लिखूंगा, डायरेक्ट लिखूंगा इस पर, टू प्लस थ्री कितना हो गया, फाइव हो गया, three i minus five i मतलब three minus five into i, तो माइनस टू आई हो गया। अच्छा अब इसका सम किसके साथ करना है, तो सेवन प्लस फोर आई के साथ करना है, तो कहोगे हाँ सर क्यों नहीं, तो ये बहुत आसान हो गया, नहीं आसान हो गया दोस्तों, क्या कर लोगे, रियल को रियल के साथ ऐड किए, फाइव प्लस सेवन कितना आ गया, ट्वेल्व आ गया। अच्छा अब यहाँ पर माइनस टू है plus four, imaginary part minus two plus four, sum क्या आया प्लस टू, और इंटू क्या हो गया i, plus two into i, twelve plus कितना आ गया दोस्तों, टू आई आ गया। इसमें कोई परेशानी है तो बताइए जल्दी से, कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। अच्छा तो अगर आप देखोगे, ध्यान से देखोगे तो क्या हो जाएगा, बताओ जल्दी से। ये वैल्यू हमारी मिल गई। और अगर हम देखना चाहें एंड किसकी वैल्यू निकालना चाहें कि कॉम्प्लेक्स नंबर वन को अगर हम ऐड करते हैं to the sum of second and third, तब चीज़ें कैसी होंगी। जी हाँ दोस्तों, तब चीज़ें कैसी होंगी, एकदम आसान होंगी। और क्या होंगी, मतलब हमसे कहा गया कि two plus three i is added to, इसको किस में ऐड करेंगे दोस्तों, is added to sum of three minus five i and seven plus four i. इन दोनों के सम में क्या करना है, फर्स्ट वाले को ऐड करना है। तो क्या होगा, इसको एज इट इज हम लोग पहले लिखेंगे, एज इट इज लिखेंगे, जी हाँ जैसा है वैसा लिखेंगे। और दूसरे को क्या करेंगे, दूसरा ये जो सम है वो डायरेक्ट करेंगे, तो real part real part, three plus seven कितना आ गया दोस्त, टेन आ गया, minus five plus four, minus five plus four कितना होता है, minus one, minus one into i क्या होगा, माइनस आई, टेन प्लस क्या हो गया, टेन माइनस क्या हो गया दोस्तों, आई हो गया। अब इन दोनों को जब आप ऐड करोगे, जी हाँ दोस्तों, इन दोनों को जब आप क्या करोगे, ऐड करोगे तो क्या मिलेगा, इसका रियल पार्ट टू है, इसका रियल पार्ट कितना, टेन है, तो क्या मिल जाएगा, दोनों का सम कितना होगा, ट्वेल्व। इसका इमेजिनरी पार्ट प्लस थ्री, इसका इमेजिनरी पार्ट माइनस वन, तो थ्री माइनस वन कितना हुआ, प्लस का टू, और उसके साथ क्या चिपकाओगे आप, चिपका दो ना जी, हाँ फेविकॉल से नहीं, हाँ आई से, किसके साथ, आई से, ठीक है। तो अब कहोगे सर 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 अरे रुक जाओ सर, अभी तो इन दोनों का सम क्या आया था, अगर दूसरा ऑर्डर था तब भी ट्वेल्व प्लस टू आई, अच्छा इस केस में भी आया था, और इस केस में भी क्या आ गया, ट्वेल्व प्लस टू आई आ गया, तो हाँ सर आ गया। और जब ये आ गया मेरे दोस्त तो ये चीज़ फुलफिल हो रहा है कि नहीं हो गया, तो देयरफॉर यू कैन से कि Z one plus Z two when added to Z three, whatever the sum we will get is same as same as when Z1 is added to the sum of Z2 and Z3. This is nothing but associative property. इसको क्या कहते हैं हम लोग, एसोसिएटिव प्रॉपर्टी के नाम से जानते हैं। ठीक है दोस्तों, इसमें कोई दिक्कत है। अब हम लोगों ने क्या पढ़ा था, एडिटिव आइडेंटिटी। आज भी वही होगा जो आपने बचपन में सोचा था, जीरो। तो यहाँ पर जीरो प्लस जीरो आई भी कर लोगे तो कोई दिक्कत नहीं है। कॉम्प्लेक्स नंबर के केस में जीरो प्लस जीरो आई भी हम लोग लिख सकते हैं, क्योंकि ए प्लस आई बी वाले फॉर्मेट को हमको क्या करना है दोस्तों, फॉलो करना है। ठीक है, तो चौथी प्रॉपर्टी हो गई आपकी एडिटिव आइडेंटिटी। आइडेंटिटी बोलिए हाँ कि ना। तो जब आप एडिटिव आइडेंटिटी की बात करते हैं दोस्तों, जब एडिटिव आइडेंटिटी की बात करते हैं ना, तो देखिए क्या होगा। अगर हमारे पास कोई कॉम्प्लेक्स नंबर z है, उसमें हम क्या ऐड करें कि हमारे पास रिजल्ट z ही आए, तो डेफिनेटली हमेशा क्या होगा, जीरो। तो जीरो को कॉम्प्लेक्स नंबर की भाषा में आप लिख सकते हो max to max zero plus zero i, और यही हमारे क्या होती है, इज एडिटिव आइडेंटिटी, एडिटिव आइडेंटिटी। आप जीरो लिख लो, जीरो प्लस आई लिख लो, कोई फर्क पड़ेगा क्या? आई डोंट थिंक सो। चलिए नहीं पड़ेगा, ध्यान से देखिए। फॉर एग्जाम्पल, मतलब एडिटिव आइडेंटिटी निकालना तो हमेशा जीरो होगा, तो कुछ करना ही नहीं है। जैसे मान लीजिए कोई complex number है थ्री प्लस फोर आई, अगर आप बताइए इसमें हम zero plus zero I add भी कर दें तो क्या फर्क पड़ता है? थ्री प्लस फोर आई ही तो रहेगा, थ्री प्लस फोर आई ही रहेगा, तो कोई दिक्कत नहीं आएगा, ये याद रखना है, ठीक है। इसमें विशेष मैं कुछ कहने की आवश्यकता नहीं समझता हूँ। नेक्स्ट प्रॉपर्टी क्या होती है? Existence of additive inverse, existence of additive inverse. यहाँ भी आप एग्जिस्टेंस समझ सकते हो, एग्जिस्टेंस समझ सकते हो, existence of additive inverse, existence of additive inverse. अब ये क्या कहा गया दोस्तों, बताओ जल्दी से, ये क्या कहा गया? इसमें कहा गया कि एक complex number का एडिटिव इनवर्स कौन होगा। Z1 में हम क्या ऐड करें, या फिर कहें कि Z में हम क्या ऐड करें, Z में क्या ऐड करें, क्या ऐड करें कि सम कितना आ जाए, जीरो आ जाए। मतलब कहने का सम हमारे एडिटिव आइडेंटिटी के बराबर आ जाए, सम हमारे एडिटिव आइडेंटिटी के बराबर आ जाए। तो डेफिनेटली दो नंबर का सम अगर जीरो हो तो एक दूसरे के भी क्या होते हैं, नेगेटिव होते हैं। क्या होते हैं, नेगेटिव होते हैं। तो जब हमारा कोई जेड है तो यहाँ पर क्या होगा, माइनस जेड होगा। क्या होगा यहाँ पर, क्या होगा दोस्तों, माइनस जेड होगा। तो जेड के लिए माइनस जेड, माइनस जेड के लिए जेड, एक दूसरे के लिए क्या है, एडिटिव इनवर्स। एडिटिव क्या है, इनवर्स। इसमें कोई तकलीफ है किसी को तो बताते चलो आप, आई डोंट थिंक कि होना चाहिए। अब हम एक एग्जाम्पल देखते हैं। अगर हमारे पास क्वेश्चन है कि फाइंड द एडिटिव इनवर्स, या फिर ऐसे पहले लिख लीजिए कि z, sorry, z and minus z are additive inverse, additive inverse of each other, of each other, एक दूसरे के लिए क्या होंगे, एडिटिव इनवर्स होंगे। तो फॉर एग्जांपल ध्यान से समझते चलिएगा। फॉर एग्जांपल, अब एग्जाम्पल आपका क्या होगा, एग्जाम्पल आपका क्या होगा, मान लीजिए कि कहा गया हमको कि फाइंड या फिर write the additive inverse of, additive inverse of, additive inverse of three plus four I, three plus four I, ये मान लीजिए कोई complex number है z, z प्लस z की वैल्यू कितनी है, थ्री प्लस फोर आई, तो हमें पता है, तो क्या हो जाएगा, बोलिए, additive inverse of, additive inverse of, बोलिए जल्दी से, क्या थ्री प्लस फोर आई, ये बराबर क्या हो जाएगा, minus under bracket three plus four i, मतलब ये हो जाएगा आपका finally minus three minus four I. ये तो बहुत प्यारी प्यारी छोटी छोटी कॉन्सेप्ट थी जो कि आसानी से हम लोग कर लिए, इससे ज़्यादा कुछ यहाँ पर होता नहीं है। दूसरा जो टॉपिक है, नेक्स्ट टॉपिक है हमारा, वो क्या है दोस्तों, subtraction, subtraction of complex number. जी हाँ दोस्तों, ये क्या है, Subtraction. देखो Addition हो रहा है तो Subtraction भी होगा, और Subtraction में वही काम करेंगे। क्या करेंगे भाई, Subtraction. मान लीजिए कि हमारे पास कोई एक जेड है या फिर जेड वन है, जेड वन की वैल्यू क्या है, A plus A one plus I B one है, ठीक है। और जेड टू की वैल्यू क्या है, मान लीजिए कि A two plus I B two है। तो क्या हो जाएगा, अगर आप जेड वन में से जेड टू को सब्ट्रैक्ट करते हो तो क्या मिलेगा, A one plus I B one. तो हाँ सर, इसमें से किसको सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं, सॉरी सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं, किसको सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं, तो A two plus I B two को, ठीक है ना। तो क्या हो जाएगा, रियल में से रियल को घटाएंगे, यहां पर भी रियल से रियल को घटाएंगे, इमेजिनरी से इमेजिनरी को घटाएंगे। रियल पार्ट रियल को रियल से और इमेजिनरी पार्ट को दोस्तों इमेजिनरी से, इमेजिनरी पार्ट को इमेजिनरी से ही क्या करेंगे, घटाएंगे। ये ध्यान रखना, मैंने Addition में ही बता दिया। तो रियल पार्ट यहाँ है, रियल पार्ट है, तो हमको क्या करना है, रियल ए से रियल जेड वन से रियल जेड टू घटा देना है। मतलब रियल ऐसे लिख सकते हैं Z one minus real Z two, बोलिए हाँ कि ना। और इसके साथ क्या हो जाएगा, प्लस ही रखेंगे यहाँ पर, यहाँ पर हम प्लस ही रखेंगे, क्या हो जाएगा बताइए, imaginary Z one minus imaginary Z two, यही तो बात आएगी। तो हाँ सर क्यों नहीं आएगी। अच्छा अब बताओ रियल जेड वन कितनी है, ए वन है, अच्छा सर, और रियल जेड टू क्या है, तो ए टू है, घटा दीजिए A one minus A two plus, अच्छा यहाँ पर बाहर में क्या लगेगा, आई लगेगा, बाहर में लगा दो या फिर पहले लगा दो, पहले लगा दो, प्लस आई इंटू क्या होगा, B one minus B two, B one minus B two, बात खत्म। अब हम एग्जाम्पल देखते हैं, फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल देखेंगे क्या होगा। अब एग्जाम्पल के तौर पे अगर आप देखोगे तो क्या होगा, जल्दी से बताओ। एग्जाम्पल के तौर पे अगर आप देखना चाहो तो कोई एक रिजल्ट ले लो भाई। अगर आपके पास जेड वन की value seven minus five I है और जेड टू की वैल्यू, जेड टू की वैल्यू अगर आपके पास Three minus seven i and you are asked to find out z one minus z two, z one minus z two. अच्छा, तो z one minus z two. अच्छा, एक और चीज़ बताते चलते हैं, यहाँ पर एक क्लोजर प्रॉपर्टी भी तो हो गई कि z1 और z2, अगर z1 और z2 दो complex number तो उनका डिफरेंस भी एक क्या होगा, complex number ही होगा। तो ये फॉलोज, फॉलोज क्या, follows closure property, follows closure property, याद रखिएगा। अब इसको एक्सप्लेन नहीं करने जाएंगे। क्लोजर प्रॉपर्टी मतलब दो नंबर का डिफरेंस भी अगर क्या होता है complex number, दो complex number का डिफरेंस भी अगर एक complex number ही होता है दोस्तों, इसको क्या समझेंगे, कहोगे सर ये भी क्या होगा, क्लोजर प्रॉपर्टी को फॉलो कर रहा है। लेकिन Z one minus Z two तो क्या होगा, डायरेक्ट मैं करूं रियल पार्ट रियल पार्ट, तो क्या हो जाएगा सेवन माइनस थ्री, तो हाँ सर प्लस आई इंटू इसका इमेजिनरी पार्ट क्या माइनस फाइव, इसका इमेजिनरी पार्ट है माइनस माइनस सेवन, ऐसे कह लें माइनस माइनस सेवन, यही होगा ना। तो क्या आ जाएगा दोस्तों, सेवन माइनस थ्री कितना आया, फोर आया, ठीक है। यहाँ पर माइनस फाइव प्लस सेवन हो जाएगा, नहीं हो जाएगा, तो प्लस टू आ जाएगा इंटू आई, तो प्लस क्या हो जाएगा टू आई, बोलिए हाँ कि ना, तो हाँ सर। अच्छा वही अगर हम क्या करते हैं Z two minus Z one निकालते हैं, यहीं पर हम निपटाते हैं इसके एक बात को, Z two minus Z one निकालते हैं तो क्या होगा, इसमें से इसको घटाएंगे तो रियल पार्ट उसका क्या है थ्री, इसका क्या है सेवन, तो थ्री माइनस क्या आ जाएगा सेवन आ जाएगा, प्लस आई इंटू इसका इमेजिनरी पार्ट क्या है माइनस सेवन, इसका इमेजिनरी पार्ट क्या है माइनस फाइव, तो माइनस सेवन से कौन घटेगा दोस्तों, माइनस फाइव घटेगा, माइनस फाइव घटेगा, तो क्या आएगा थ्री माइनस सेवन मतलब क्या होता है माइनस का फोर, माइनस का फोर होता है, प्लस आई इंटू ध्यान दीजिएगा माइनस सेवन प्लस फाइव तो माइनस टू, तो माइनस टू इंटू आई क्या हो गया माइनस टू आई आ गया, निगेटिव आ गया कि नहीं आ गया इसका, तो ये तो एडिटिव इनवर्स हो गया इसका, क्या हो गया दोस्तों एडिटिव इनवर्स हो गया, मतलब ये दोनों एक दूसरे के इक्वल नहीं है, ये दोनों एक दूसरे के इक्वल नहीं है, ठीक है, दोनों एक दूसरे के इक्वल नहीं है दोस्तों। तो ये ध्यान रखना है कि Subtraction of complex number में केवल एक ही प्रॉपर्टी जो कि फुलफिल होती है, that is the closure property, nothing else. वहां पर कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी नहीं होती, वहां पर एसोसिएटिव प्रॉपर्टी नहीं होती है, वहां पर एग्जिस्टेंस ऑफ एडिटिव आइडेंटिटी नहीं होता है, सॉरी सब्ट्रैक्टिव आइडेंटिटी नहीं होता है, एग्जिस्टेंस ऑफ आपका सब्ट्रैक्टिव इनवर्स नहीं होता, ऐसी कोई बातें वहां पर दोस्तों नहीं होती है। वो सारी की सारी चीज़ें कहाँ होती है, Addition पे होती है। तो आपको क्या करना है दोस्तों, अब छोटी सी टॉपिक थी Addition, अब इसमें दो पॉइंट बाकी है, एक मल्टीप्लिकेशन और एक क्या डिवीजन, वो आपको मिलेगी नेक्स्ट वीडियो में। जी हाँ दोस्तों, तब तक आपको क्या करना है, इस वीडियो को देखना है और इस पे बेस्ड क्वेश्चंस को बड़े प्रेम से करना है। आप जिस भी बुक को फॉलो करते हैं, जिस भी इंस्टीट्यूट में पढ़ रहे हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता, आप क्वेश्चन करो, हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ो, उसका भी लिंक हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल होगा, और वहाँ पर आकर के अपने डाउट्स अगर अवेलेबल हैं, डाउट्स अगर आते हैं तो पूछिए, ठीक है दोस्तों। तो हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक रखिए अपना ख्याल, क्या बाय बाय।